अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, MP government के द्वारा एक योजना लाई गई है जिसका नाम है ladli behna yojana. और इसमें आप देखेंगे कि महिलाओं को एक हज़ार रुपये महीना मिलेगा और आप देखेंगे कि बारह हज़ार रुपये साल कह सकते हैं आप लोग। तो आज इस योजना के बारे में हम लोग एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं कि इस योजना की पात्र कौन सी महिलाएं होंगी और इसके फॉर्म भरने के लिए कौन-कौन डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए और जो रजिस्ट्रेशन की फॉर्म की प्रक्रिया है उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे। और देखिए, एक जागरूक व्यक्ति होने की यही पहचान रहती है कि अगर आप लोगों को इस तरह की किसी योजना के बारे में मालूम हो तो आप लोग अपने आसपास जो लोग रह रहे हैं, जो हमारे देश की महिलाएं हैं, तो उन्हें बताते रहा करिएगा। अगर एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए, सबसे पहले देखिए ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे ये हमारा प्यारा भारत है। एशिया में, एशिया में आप देखेंगे तो बीच में आप लोगों को मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा भारत में, जिसे आप लोग हृदय प्रदेश के भी नाम से जानते हैं। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में इसे राज्य बनाया गया था। भोपाल इसकी राजधानी है और विधानसभा में दो सौ तीस सीटें हैं, राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं, लोकसभा में उनतीस सीटें हैं। और अभी हाल ही में यहाँ जो बजट आया हुआ है उसमें बारह हजार करोड़ का प्रावधान भी इस योजना के लिए किया गया है। और देखिए बजट की बात करें तो एक तो आप देखते हैं केंद्रीय बजट होता है। अगर आर्टिकल आप लोग अनुच्छेद एक सौ बारह को पढ़े होंगे तो वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है, बजट शब्द का उल्लेख संविधान में नहीं किया गया है, ठीक है। और राज्यों में आप लोग देखते होंगे कि अनुच्छेद अगर आप लोग दो सौ दो को पढ़ें तो इसमें वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है राज्यों में भी। तो इस योजना की अगर हम लोग बात करें तो तेईस से साठ वर्ष की जो महिलाएं हैं उन्हीं को मिलेगा इसका लाभ। और प्रत्येक महिला पात्र महिला को उनकी पात्रता अवधि में एक हजार रुपये प्रति माह की मान से राशि सीधे उनके आधार लिंक्ड बैंक खाते में जमा की जाएगी। आप देखते हैं कि आपका खाता खाते से, बैंक अकाउंट से आधार नंबर लिंक रहता है ना, तो उसी में आएगी ये आपकी राशि। और किसी परिवार की साठ वर्ष से कम आयु की महिलाओं को सामाजिक सुरक्षा पेंशन योजना में प्रति माह एक हजार रुपये से कम जितनी राशि प्राप्त हो रही है तो उस महिला को वह राशि प्रदान करके आप देखेंगे एक हजार रुपये तक राशि की पूर्ति करने का योजना का प्रावधान भी है। और योजना में समस्त आवेदन निःशुल्क ऑनलाइन प्राप्त किए जाएंगे और ऑफलाइन भी इसके आप देखेंगे फॉर्म भरे जाएंगे। आपका स्थानीय जो सचिव रहेगा या और कोई अधिकारी रहेगा वो इस तरह के कैंप भी लगाएगा, इस तरह की भी बातें हो रही हैं।
इसके अतिरिक्त हितग्राही यदि स्वयं उपस्थित होकर आवेदन के लिए आवश्यक जानकारी का प्रपत्र देती है तो उसकी भी प्रविष्टि ऑनलाइन पोर्टल पर करने की व्यवस्था की गई है। और मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार द्वारा ladli behna yojana लागू की जा रही है और इसमें आप देखेंगे कि 5 मार्च यानी कि आज से फॉर्म भरने भी शुरू हो गए हैं। और देखिए इस पर आप लोग ये वेबसाइट है W W W dot C M Ladli Behna dot M P dot G O V dot in. योजना के तहत सभी महिलाएं यहाँ की राज्य भर की महिलाओं को आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। MP ladli yojana 2023 को मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है, ये आप लोग याद रखिएगा। और जो मध्य प्रदेश की मूल निवासी हैं महिलाएं, उन्हीं को इसका फायदा मिलेगा। और महिलाओं को समान समाज में समानता का अधिकार मिल सके, इसका उद्देश्य ये भी है। और जो आप लोगों को वेबसाइट बताई है ना, इस योज, इस योजना को यहाँ से आप लोग इसके तहत संचालित किया जाएगा। और केवल मध्य प्रदेश की महिलाएं इस योजना का लाभ प्राप्त कर सकेंगी जिनके पास मध्य प्रदेश का निवास प्रमाण पत्र होगा। इस योजना के तहत आप लोगों को बता चुका हूं कि एक हज़ार रुपये आपके खाते में आएगा। किस में आएगा? आपके खाते में। तो खाता नहीं है तो खुलवा लीजिए। योजना की अगर पात्रता की बात करें तो ladli behna yojana के तहत वही आवेदन कर सकती हैं महिलाएं जिनके माता पिता मध्य प्रदेश के मूल निवासी हों, यानी कि आप देखिए उनका निवास प्रमाण पत्र मध्य प्रदेश का बन गया हो। जिन किसान भाइयों के पास पांच एकड़ से कम भूमि कृषि भूमि है, उन किसान भाइयों की बहनों को एवं परिवार की महिलाओं को योजना के लिए पात्रता होगी उनकी। और लाडली यो, महिला योजना MP में निम्न और मध्यम वर्ग की गरीब महिलाओं को ही आवेदन कर सकते हैं, जो आयकर देती हैं वो नहीं कर सकती, उन्हें फायदा नहीं मिलेगा। योजना का लाभ उन महिलाओं को नहीं प्राप्त होगा जिन महिलाओं के परिवार आयकर दाता श्रेणी में आते हैं, यानी कि जिनकी आर्थिक स्थिति अच्छी है। मध्य प्रदेश लाडली योजना में उन सभी महिलाओं को शामिल किया गया है, आंगनबाड़ी, रसोईया, आशा बहू, स्वयं सहायता समूह से ताल्लुक रखती हैं। और परिवार की आय दो लाख पचास हजार होनी चाहिए और इससे ज्यादा की वार्षिक आय वाली बहनें पात्र नहीं होगी, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है दस्तावेज कौन कौन से होना चाहिए आपके पास। तो ladli behna yojana के लाभार्थी के पास मध्य प्रदेश का निवासी होने का प्रमाण पत्र होना चाहिए। अभी हाल ही में आपने देखा होगा शिवराज सिंह चौहान ने आकर कहा है कि निवास प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं होगी, आयकर प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं होगी, लेकिन आपको मूल निवासी यहाँ का होना चाहिए। Bank अकाउंट होना चाहिए, आधार कार्ड अनिवार्य होना चाहिए और आधार कार्ड में आप देखते हैं कि एड्रेस भी रहता है। पासपोर्ट साइज की फोटो हो होनी चाहिए आपके पास और आयकर प्रमाण पत्र जरूरी नहीं है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। वोटर कार्ड हो, पैन कार्ड हो, राशन कार्ड हो, इनमें से एक आप लोगों के पास होना चाहिए। और सरल प्रक्रिया रखी गई है क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अभी 2023 में मध्य प्रदेश में चुनाव है और 2024 में लोकसभा चुनाव है, तो आसानी से आप लोगों को इसका फायदा मिल पाएगा। इस तरह की प्रक्रिया ही रखी जाएगी। अगर हम रजिस्ट्रेशन की बात करें तो ladli behna yojana के लिए आवेदन ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों तरीके से किए जा सकेंगे। और ladli behna yojana 2023 की आवेदन की तारीख घोषित कर दी गई है, 5 मार्च से भरना शुरू हो जाएंगे।
तो आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए website W W W dot C M Ladli Behna Yojana dot M P dot G O V dot in से भी कर सकते हैं। और मुझे लगता है कि अगर आपके यहाँ का सरपंच और सचिव या स्थानीय जो आप लोग चुनते हैं, अगर वो इस तरह की कोई पहल करते हैं तो और अच्छी बात होगी कि आपके यहाँ कैंप लगा दिए जाएं। और वहाँ जिस तरह से आधार कार्ड बनते थे ना, कि आप देखते हैं कि कोई और कैंप लगाया जाता है, तो उससे आप देखते हैं अगर फ़ायदा मिल सके तो लोगों को परेशान भी नहीं होना पड़ेगा। देखते हैं क्या होता है। लेकिन अगर आपकी उम्र तेईस साल है कम से कम और अधिकतम साठ साल है तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। कोई शिक्षा की योग्यता नहीं रखी गई है यहाँ, बस आपको मूल निवासी भारत का, किसका, मध्य प्रदेश का होना चाहिए, एमपी का होना चाहिए, ठीक है। तो कर दीजिए, फॉर्म भर दीजिए और अपने आसपास की महिलाओं को इसके बारे में बता भी दीजिएगा। इतना तो आप लोग कर सकते हैं। और कोई सवाल हो आप लोगों का तो आप नीचे पूछ सकते हैं, ठीक है।